Hello guys, welcome back to our channel. Guys इस वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू यूनिवर्सिटी बीएड के ऊपर। बहुत सारे स्टूडेंट एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर इसकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट है जोन वाइज कब तक रिलीज होगी, then उसके बारे में बता दूंगा आप लोगों को इस वीडियो में। और महत्वपूर्ण रह ये रहने वाला है कि आप लोगों की जो काउंसलिंग का जो प्रोसेस है वो किस प्रकार से रहेगा, पूरा का पूरा मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बता दूंगा। जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइस प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। आप लोगों को पता है कि एक सौ पैंतीस से ज़्यादा वीडियो हमारे चैनल पे इग्नू बीएड के ऊपर ही रह रखा है। फोर ईयर फाइव ईयर का एक्सपीरियंस इस तौर पे बता रहा हूँ कि आप लोगों के जो भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ इस वीडियो में बताई जाएगी उसके बेसिस पे आप लोगों का नेक्स्ट टारगेट क्या रहने वाला है। बहुत सारे स्टूडेंट ने ये भी पूछ रखा है सर हमारे इतने नंबर बन रहे हैं, हमारे इतने लो नंबर बन रहे हैं कि हमारा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ये वाले जोन से बिलोंग कर रहे हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं उनका स्कोर सही बन रहा है लेकिन उनको डॉक्यूमेंट के बारे में, प्रोसेस के बारे में कुछ पता नहीं है, तो उनके बारे में ये सबका सब डेटा रहने वाला है। देखिए मैं आप लोगों को एक डॉक्यूमेंट लिस्ट दिखा देता हूँ जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगी इस बार। देखिए गाइस यहाँ पर आप लोग साफ साफ देख सकते हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि important document require for IGNOU B Ed counselling. आप लोगों की जब भी काउंसलिंग होगी, जब आप लोगों को ये डॉक्यूमेंट मस्ट है कि आप लोगों को लेके ही जाने जाने पड़ेंगे। इसमें एक दो डॉक्यूमेंट नहीं है, वो भी मैं आप लोगों को अभी बता देता हूँ, लेकिन वो मस्ट है। आप लोगों का पिछली जब काउंसलिंग हुई थी वेरिफिकेशन, तो बहुत सारे स्टूडेंट के पास नहीं था, लेकिन उनका टाइम दिया था, उन टाइम में भी उन कैंडिडेट ने नहीं किया था, तो इसीलिए वेटिंग लिस्ट भी तो निकाली जाती है। बहुत सारे स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट में भी प्रयास करते हैं, जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आने के बाद भी बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं वो एडमिशन नहीं ले पाते हैं, मतलब लेना ही नहीं चाहते, कहीं ना कहीं उनका पहले से ही सिलेक्शन हो जाता है, तो उनके लिए वेटिंग लिस्ट होती है। जो पहले वाले बच्चे हैं तो उनको प्रायोरिटी दे दी जाती है। अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ इग्नू बीएड मार्कशीट। आप लोगों की एक मार्कशीट होगी, मार्कशीट माने तो आप लोगों का जो भी आपका रिजल्ट है ये आप लोगों को लेके जाना पड़ेगा, चाहे इसका पेज निकलवा लेना साइबर कैफे वगैरह वगैरह से। इग्नू कॉल आप लोगों का देखिए काउंसलिंग लेटर के लिए आप लोगों को इग्नू जो भी आपका आर सी होगा, रीजनल सेंटर होगा, वहाँ से एक मेल डाली जाएगी। जो भी आपने आ, मतलब कि रजिस्ट्रेशन के वक्त आपने रजिस्टर्ड मेल I D दी होगी, फ़ोन नंबर दिया होगा, उस पर एक आप लोगों को मेल ट्रांसफ़र किया जाएगा। उस मेल में आप लोगों को काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में बताया जाएगा। उसमें साफ साफ लिखा होगा कि आप लोगों को इस तारीख को आना है, ठीक है, और आपने ये ये डॉक्यूमेंट आप लोगों को प्रॉपरली तरीके से लेके आना है। अब यहाँ पर देखिए अकेडमिक सर्टिफिकेट, अकेडमिक सर्टिफिकेट क्या होता है, देखिए आपकी एक तो टेंथ की मार्कशीट होगी, ठीक है, ट्वेल्थ की मार्कशीट होगी, और बहुत सारे स्टूडेंट है कि ग्रेजुएशन तो कंप्लीट है, उनकी भी मार्कशीट आपको लेके जाना पड़ेगा। और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी है जिसकी पीजी हो रखी है तो अपना पीजी लेके जाना, ठीक है। अगर नहीं हो रखी है तो अपना ग्रेजुएशन के बेस पे आप अपना काउंसलिंग प्रोसेस करवा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी लगेगा, ये भी मस्ट है इसमें, ठीक है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप लोगों का अपना मतलब कि जिस किसी भी विधानसभा से बिलोंग करते हो तो वहाँ पर अपने एम एल ए वगैरह वगैरह से जाके बनवा सकते हो, बहुत ईजिली तरीके से बन जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर डोमिसाइल की बात करें तो डोमिसाइल भी इसमें काउंसलिंग वेरिफिकेशन में मस्ट होता है। तो जिन जिन कैंडिडेट का भी डोमिसाइल नहीं बना है तो जाके डोमिसाइल बनवाने लगा, क्योंकि ये मस्ट है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइस प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे रिलेटेड आप लोगों को पता है एक सौ पैंतीस से प्लस वीडियो हो चुकी है इग्नू बीएड के ऊपर ही ऊपर। माने तो मतलब फोर ईयर का एक्सपीरियंस है आप लोगों का, जो भी काउंसलिंग होता है, जब भी प्रोसेस होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, अंतिम समय तक आप लोगों का साथ ही चैनल के माध्यम से दिया जाता है। अब बहुत सारे यूट्यूबर ऐसे हैं, मतलब उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म ही स्टार्ट हुए तो उसके ऊपर वीडियो बना दी, कट ऑफ आ रही है तो उसके ऊपर बना दी, लेकिन उनको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, इतना मैं बता देता हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पर बात करूँ, बहुत सारे चैनल ऐसे भी हैं मतलब उन पर ट्रस्ट भी किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आप लोगों को रिसेंट वाले टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके जाने, एक आईडी ले लेना, चाहे अपना पैन कार्ड ले लेना, चाहे वोटर आईडी ले लेना, चाहे आधार कार्ड ले लेना, ठीक है। अब यहाँ पर एक और है कि कास्ट इनकम सर्टिफिकेट, यहाँ पर देख सकते हो अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं उनका कास्ट सर्टिफिकेट है, और देखिए इनकम सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट ये आप लोगों को एप्लीकेबल है। ये इसमें से आप लोगों को इनकम सर्टिफिकेट अगर आप लोगों के पास है तो वो लेके जरूर जाना है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी हैं मतलब जॉब तो कर रहे हैं तो वो अब पूछ रहे हैं कमेंट बॉक्स के माध्यम से कि सर इनकम सर्टिफिकेट हमारा लगेगा या पेरेंट्स का लगेगा। तो जो कैंडिडेट जॉब कर रहे हैं तो उन्हीं का लगेगा, और जो जॉब नहीं कर रहे हैं वो इनकम सर्टिफिकेट अपने फादर का लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया आप लोगों का इनकम और कास्ट सर्टिफिकेट के ऊपर, ठीक है। एस सी और एस टी, अगर मैं जोन वाइज कट ऑफ की बात करूँ तो ये जोन वाइज कट ऑफ के बारे में भी आप लोगों को बता देता हूँ यहाँ पर थोड़ा सा। अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मैंने पिछली बार भी बताया था, तो बहुत सारे स्टूडेंट ये बोल रहे थे। अब ऐसे भी कैंडिडेट है जो मतलब कट ऑफ से बिलोंग तो कर रहे हैं लेकिन वो सस्पेंस में सर होगा कि नहीं होगा। आप लोग, मैंने आप लोगों को कमेंट, आपने कमेंट करी थी, मैंने कमेंट कर आपको रिप्लाई दे दिया है। आप लोगों को जो जो कैंडिडेट ने मतलब कमेंट करी है उसको सबका रिप्लाई मिला है, ठीक है। अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ दो हज़ार चौबीस की बात करें, अगर यूआर कैटेगरी से बात कर रहे हो, ठीक है, मैंने पिछली वीडियो में भी आप लोगों को बताया था Delhi zone, Mumbai zone, Kolkata zone, ठीक है, और ये सब जोन ऐसे हैं, नोएडा जोन, जिसकी cut off you are category से अगर आप लोग बिलोंग करें तो अस्सी प्लस आप लोगों को जाने की संभावना है, ठीक है, ए प्लस आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर ये चार पांच जोन को छोड़ा जाए तो आप लोग अगर अठहत्तर भी यूआर कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो ना, किसी भी जोन से हो, तो आप लोगों के इतने में हो जाएगा। मेरे को एक बार बता देना सर हम इस वाले जोन से बिलोंग कर रहे हैं, क्या हो जाएगा कि नहीं। ओबीसी कैटेगरी से आप लोग अगर बिलोंग कर रहे हो तो गाइस देखिए ओबीसी कैटेगरी में यहाँ पर एक और कैटेगरी आती है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ठीक है। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ आप लोगों को सेम देखने को मिल सकती है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, अगर आप लोगों के पचहत्तर प्लस बन रहे हैं किसी भी जोन से, आप लोगों को पता है कि जोन वाइज पचास सीट रिजर्व होती हैं, ठीक है। तो पचास सीट को हम एक्सटेंडेड तो नहीं कर सकते, आरसी अपना एक्सटेंडेड नहीं कर सकते, इन्हीं सीटों में आप लोगों का पचास सीटों में ही कट ऑफ आपकी ज़्यादा कर देता है, तो उन्हीं कैंडिडेट को लिया जाता है जिसके हाईएस्ट नंबर हो। यहाँ पर अगर सेवेंटी फाइव से सेवेंटी एट की बात करें तो सेवेंटी फाइव और सेवेंटी एट के दौरान ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो या ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो आप लोगों के इतने में हो जाएगा। अगर आप एस सी कैटेगरी के बिलोंग कर रहे हो तो कि मैं पूरे ऑल जोन की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर पार्टिकुलर किसी एक जोन की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी जोन से आप बिलोंग करते हो, अगर इतने नंबर बन रहे हैं, अगर इतने नहीं भी बन रहे तो मेरे को कमेंट बॉक्स के माध्यम से कर सकते हो कि सर हम इस वाले जोन से बिलोंग कर रहे हैं, हमारा हो सकता है कि नहीं हो सकता है। अगर एस सी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो ना गाइस आप लोग, अगर यहाँ पर आप लोगों के सेवेंटी टू प्लस बन रहे हैं, ठीक है, किसी भी जोन से हो, चाहे भुवनेश्वर से हो, चाहे जयपुर से हो, चाहे जोधपुर से हो, इतने में आप लोगों का हो जाएगा। अगर मैं एस टी कैटेगरी की बात करूँ, यहाँ पर एस टी कैटेगरी में आप लोगों के सिक्सटी फाइव प्लस बन रहे हैं तो आप लोग किसी भी जोन से हो तो आप लोगों के इतने में हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ पार्टिकुलर भुवनेश्वर जोन की, तो यहाँ पर देख सकते हैं पार्टिकुलर भुवनेश्वर जोन की, तो यहाँ पर आप लोगों के सिक्सटी अगर आप लोगों के आ रहे हैं इसमें तो आप लोगों का हो जाएगा, क्योंकि पिछली बार सिक्सटी गई थी एस टी कैटेगरी की भुवनेश्वर जोन से, ठीक है, उड़ीसा वाले जोन से ज़्यादातर आप लोगों के सिक्सटी देखने को मिली थी। अगर यहाँ पर पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो गाइस, देखिए यहाँ पर एक और इन्फॉर्मेशन है, मैं आप लोगों को बताऊंगा कि काउंसलिंग इसका फर्स्ट मेरिट लिस्ट कब तक आ सकती है, तो आप अपनी वीडियो छोड़ नहीं सकते हो। यहाँ पर अगर P W P W D category से बिलोंग कर रहे हो ना गाइस, अगर आप लोगों के यहाँ पर सिक्सटी फाइव से सिक्सटी सेवेंटी तक बन रहे हैं तो आप लोग अपना स्कोर डेटा बिल्कुल एकदम सिक्योर मानना, क्योंकि पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से पिछले से पिछले साल से थोड़ी हाई होने लगी है, क्योंकि कंपटीशन हो गया। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आप लोगों की काउंसलिंग, तो देखिए काउंसलिंग की अगर मैं बात करूँ, देखिए आज जब ये वीडियो शूट हो रही है तो आज नौ मार्च हो चुकी है, ठीक है, तो इसी महीने में आप लोगों की वीडियो मतलब कि काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। अब ये महीना आप लोग रुक रुक सकते हो, मतलब अट्ठाईस मार्च तक या तीस मार्च तक आप लोगों का मतलब कि कुछ ना कुछ अपडेट देंगे, और इसी मंथ में आप लोगों की ज़्यादा चांसेस हैं कि first merit list zone wise release की जाए, एवरी जोन वाइज रिलीज कर देंगे। तो ये तो प्रोसेस है पूरा का पूरा। I hope थोड़ी सी भी वीडियो आपको अच्छी लगी तो गाइस प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। तो मिलता है गाइस नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ, जब तक के लिए thank for watching.